प्रिय विद्यार्थियों, इतिहास विषय की डिजिटल कक्षा में आपका स्वागत है। मैं डॉक्टर इकबाल से आचार्य इतिहास विभाग, राजकीय महाविद्यालय झालावाड़। विद्यार्थियों, मैं आज आपको बताना चाहूँगी सविनय आंदोलन के अगले चरण और उससे पूर्व में हुए गोलमेज सम्मेलनों के बारे में। कांग्रेस के द्वारा जो सविनय आंदोलन चल रहा था और वो जितनी तीव्रता से बढ़ रहा था, उस दौरान सरकार और कांग्रेस को के समझौता करवाने के लिए कुछ प्रयास भी किए गए। और साथ ही सरकार का ये मानना था कि कांग्रेस के जो अग्रणी श्रेणी के समस्त नेता गिरफ्तार कर लिए गए हैं, इससे ही आंदोलन खुद ही कमज़ोर पड़ जाएगा। और इस संदर्भ में वायसराय इरविन ने भारत सचिव वेन को एक पत्र लिखा था, जिसमें कहा गया था कि इसमें कोई संदेह नहीं कि किसी अंग्रेज या भारतीय को जितना अनुमान था उससे अधिक गांधी ने हिंदुओं में राष्ट्रीय आंदोलन फैला दिया है। हमारी नीति थी और आशा थी कि बड़े बड़े नेताओं को पकड़ लेने पर आंदोलन समाप्त हो जाएगा, परंतु इसमें हमको सफलता नहीं मिली है। ऐसी स्थिति में सरकार के लिए बहुत सारी समस्याएँ थी। अंततः भारतीयों की जो संवैधानिक समस्या थी उसको सुधार या उसका समाधान करने के लिए 12 नवंबर 1930 को लंदन में गोलमेज सम्मेलन का आयोजन किया गया। इस सम्मेलन की अध्यक्षता प्रधानमंत्री मैकडोनाल्ड ने की तथा इसमें कुल नवासी 89 प्रतिनिधियों ने भाग लिया, जिसमें से सत्तावन प्रतिनिधि ब्रिटिश भारत के, 16 भारतीय रियासतों के व 16 इंग्लैंड की संसद के प्रतिनिधि थे। भारतीय प्रतिनिधियों में विभिन्न संप्रदायों और विभिन्न वर्गों के लोग शामिल थे, लेकिन कांग्रेस ने इस सम्मेलन में भाग नहीं लिया। और इस सम्मेलन के संदर्भ में कूपलैंड लिखता है कि सम्मेलन एक अत्यंत महत्वपूर्ण ऐतिहासिक घटना थी। इसके पूर्व 40 करोड़ जनता का प्रतिनिधित्व प्रतिनिधित्व करने वाले तथा एक सम्राट के प्रति श्रद्धा रखने वाले प्रतिनिधि समान हित के लिए एक समान महत्व के विषय पर विचार करने हेतु कभी भी एक स्थान पर एकत्र नहीं हुए थे। किंतु सम्मेलन में उपस्थित व्यक्तियों को भारत की 40 करोड़ जनता का प्रतिनिधित्व नहीं कहा जा सकता था, क्योंकि सम्मेलन में भारत की सबसे बड़ी राजनीतिक संस्था कांग्रेस ने अपना कोई प्रतिनिधि नहीं भेजा था। इस प्रकार सम्मेलन में भारत की आत्मा विद्यमान नहीं थी, भारत की आत्मा जो है उसमें मौजूद नहीं थी। इसी बात को लक्ष्य करते हुए ब्रेल्सफोर्ड लिखता है कि सेंट जेम्स महल में भारतीय नरेश, हरिजन, सिख, मुसलमान, हिंदू, ईसाई, जमींदार, मजदूर संघों और वाणिज्य संघों के प्रतिनिधि सम्मिलित थे, किंतु भारत माता वहाँ उपस्थित नहीं थी। इसीलिए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भी ने भी ये कहा कि यह सम्मेलन दूल्हे के बिना संपन्न होने वाला विवाह था। इसके अलावा राष्ट्रीय मुसलमानों को भी इस सम्मेलन में आमंत्रित नहीं किया गया था। इस प्रकार प्रथम गोलमेज सम्मेलन जो है भारत की संवैधानिक समस्या को सुलझाने में ज़्यादा सफल नहीं हो पाया और सुभाष चंद्र बोस ने इस सम्मेलन की कार्यवाहियों को संक्षेप में कहा है, जिससे हमें इसका सार समझ में आएगा। उन्होंने कहा कि सम्मेलन ने भारत की को दो कड़वी गोलियाँ, रक्षा कवच तथा संघ प्रदान की, किंतु भक्षणीय बनाने हेतु उन्हें उत्तरदायित्व रूपी शक्कर में लपेट दिया गया। यानी दो कड़वी गोलियाँ, रक्षा कवच और संघ जो है भारतीय राज्यों का संघ प्रदान किया, लेकिन उनको खाया जा सके, उनको स्वीकार किया जा सके, इसके लिए उन्हें उत्तरदायित्व रूपी शक्कर में लपेट दिया गया, ऐसा सुभाष चंद्र बोस ने कहा। इस सम्मेलन के बाद ब्रिटिश शासन ने ये समझ लिया था कि राष्ट्रीय कांग्रेस के सहयोग के बिना भारत की कोई भी समस्या हल नहीं हो सकती थी। अतः इस समझौते का मार्ग प्रशस्त करने हेतु वायसराय ने महात्मा गांधी और कांग्रेस कार्य समिति के जो उन्नीस सदस्य गिरफ्तार किए गए थे सविनय आंदोलन के दौरान, उनको रिहा कर दिया। इसी समय पंडित मोतीलाल नेहरू बीमार थे और कांग्रेस के नेता स्वराज्य भवन इलाहाबाद गए और उन्होंने वहाँ विचार विमर्श शुरू कर दिया। और इसके बाद उनमें ये निष्कर्ष उन्होंने निकाला वार्तालाप के बाद कि सरकार की नीतियाँ जो है बहुत ज़्यादा आश्वासनकारी नहीं है और इसके लिए उन्होंने सोचा कि हो सकता है कि हम थोड़ा सा उनको सहयोग भी करें, क्योंकि बहुत ज़्यादा मतलब ज़्यादा आश्वासनकारी तो नहीं है, लेकिन फिर भी उन पर भरोसा किया जा सकता है। इसके बाद महात्मा गांधी और वायसराय इरविन के बीच में एक समझौता हुआ, जिसको गांधी इरविन समझौता या गांधी इरविन पैक्ट के नाम से जाना जाता है। ये समझौता 5 मार्च 1931 को हुआ और इतिहास में गांधी इरविन समझौते के नाम से प्रसिद्ध है। इस समझौते के अंतर्गत कुछ मोटी मोटी बातें थी और जिसका फ़ायदा भारतीयों को मिलना था। और इसमें एक चीज़ तो ये थी कि समझौते के द्वारा सरकार ने स्वीकार किया कि वे सभी अध्यादेशों व मुकदमों को वापस ले लेगी तथा अहिंसक आंदोलन करने वाले सभी कैदियों को रिहा कर देगी। यानी सिर्फ अहिंसक आंदोलन वाले को रिहा करेगी और जो किसी क्रांतिकारी गतिविधियों में गिरफ्तार किए गए भारतीय हैं उन्हें रिहा नहीं किया जाएगा। इसके अलावा सरकार ने यह भी स्वीकार किया कि विदेशी वस्तुओं व नशे की वस्तुओं की दुकानों पर भारतीयों को धरना देने का अधिकार होगा तथा समुद्र के किनारे रहने वाले लोगों को बिना कर दिए नमक लेने दिया जाएगा। उल्लेखनीय है कि नमक कर को हटाया नहीं गया, हटाया नहीं गया था। महात्मा गांधी ने भी इस समझौते के अंतर्गत अनेक बातें स्वीकार की, जैसे सविनय आंदोलन को स्थगित करना, पुलिस की क्रूरता की जांच की मांग को त्यागना, सभी बहिष्कारों का त्याग तथा एक ये बात भी कि कांग्रेस अब द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेगी।
लेकिन इस समझौते की बहुत आलोचना की गई, क्योंकि एक बार फिर आंदोलन को ऐसे समय पर रोक दिया गया था जबकि वे शिखर पर था। विद्यार्थियों, हमने ऐसे आंदोलन के दौरान देखा था कि उस समय भी चौरी चौरा कांड के कारण असहयोग आंदोलन उस समय रोक दिया गया था जब वे अपने पराकाष्ठा पर पहुँचा था। इस पंडित जवाहरलाल नेहरू व सुभाष चंद्र बोस इस बात के घोर विरोधी थे क्योंकि भारत को इससे कोई लाभ नहीं हुआ था, यहाँ तक कि नमक कर को भी नहीं हटाया गया था। किंतु कांग्रेस में फूट न पड़ जाए, उसकी एकता समाप्त न हो जाए, इस कारण इस समझौते को कांग्रेस के अधिवेशन में वह विरोध नहीं कर सके। नेहरू जी ने स्वयं कांग्रेस अधिवेशन में इस समझौते का प्रस्ताव रखा था और उन्होंने कहा कि सख्त मानसिक कश्मकश और शारीरिक क्लेश का अनुभव उन्हें इस दौरान करना पड़ा था। तो विद्यार्थियों, जो गांधी इरविन पैक्ट है उसका जो है विरोध क्रांतिकारियों ने भी किया, क्योंकि जन और जनता ने भी किया, क्योंकि 1928 में सॉन्डर्स की हत्या के आरोप में शहीद भगत सिंह, सुखदेव व राजगुरु के मृत्युदंड को इस समझौते से रोका नहीं जा सका था। और वहीं राष्ट्रवादी के मुंशी आदि ने इसे भारतीय इतिहास की एक प्रमुख घटना माना है। युवा वर्ग बहुत नाराज़ था तथा युवक संगठनों तथा युवक सम्मेलनों ने इसके खिलाफ अनेक प्रस्ताव पारित किए। मजदूर वर्ग ने भी इस समझौते का विरोध किया तथा बम्बई के मजदूर वर्ग ने, ने तो गांधी जी के विरुद्ध प्रदर्शन भी किए। कम्युनिस्टों ने भी इस समझौते की कड़ी आलोचना की और उन्होंने एक अपना नया दल बनाया, रेड ट्रेड यूनियन कांग्रेस की स्थापना की, All India Trade Union Congress से अलग होकर। तो इस प्रकार ये जो आंदोलन है, महात्मा गांधी ने समझौते को इस वजह से उचित ठहराया कि उनका मानना था कि सबसे प्रमुख बात तो ये है कि इसमें पहली बार अंग्रेज सरकार ने भारतीय नेताओं के साथ समानता का व्यवहार किया। इसमें कोई संदेह नहीं कि यह राष्ट्रीय आंदोलन की शक्ति की विजय थी, जिसने उस सरकार को जो कांग्रेस को समाप्त करने पर तुली थी, कांग्रेस के नेता के साथ समानता का व्यवहार करने के लिए विवश किया। इसके बाद विद्यार्थियों, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन का आयोजन हुआ और ये आंदोलन सॉरी ये सम्मेलन जो है 7 सितंबर 1931 ईस्वी को लंदन में आयोजित हुआ और कांग्रेस की ओर से महात्मा गांधी ने इस सम्मेलन में भाग लिया। किंतु परिस्थितियाँ जो है इस प्रकार की थी कि द्वितीय जो गोलमेज सम्मेलन था उसमें कांग्रेस को और हमारे जो देश को जो संवैधानिक समस्याएँ थी उसमें कोई बहुत ज़्यादा सुधार अभी भी नहीं हो पाया और गांधी जी गोलमेज सम्मेलन से जो खाली हाथ वापस लौटे।
और इसके बाद जब वो वापस आ गए, दिसंबर 1931 में भारत वापस लौट गए तो उसके बाद सविनय आंदोलन का दूसरा दौर जारी हुआ। और भारत लौटते समय गांधी जी ने वैसे तो आशा व्यक्त की थी कि सरकार के विरुद्ध संभवतः पुनः आंदोलन करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, किंतु भारत आने पर उन्हें परिस्थितियाँ बिल्कुल विपरीत नज़र आई और सरकार का जो है दमन बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। अतः गांधी जी ने सविनय आंदोलन वापस शुरू करना की घोषणा की और ये घोषणा की गई तीन जनवरी 1932 में। और इस घोषणा के प्रतिक्रिया में विलिंगडन ने 4 जनवरी 1932 ईस्वी को अचानक ही गांधी जी व सरदार वल्लभ भाई पटेल को गिरफ्तार कर लिया। इसके साथ ही अनेक अध्यादेश जारी करके कांग्रेस वे उसके संगठनों को गैर कानूनी घोषित कर दिया गया तथा कांग्रेस के सभी नेताओं श्री शेरवानी, एम ए अंसारी, राजगोपालाचार्य, सत्यमूर्ति, मदन मोहन मालवीय, सरोजनी नायडू, अब्दुल कलाम आज़ाद, मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह आदि को जेल में डाल दिया गया। कांग्रेस से संबंधित समाचार पत्र व उसकी संपत्ति पर भी अधिकार कर लिया गया। कुछ ही समय में लगभग एक लाख बीस हजार व्यक्तियों को बंदी बना लिया गया। वायसराय विलिंगडन ने दमनकारी नीति का आश्रय लेते हुए ये दावा किया कि वे छः सप्ताह में कांग्रेस व आंदोलन को कुचल देगा, किंतु भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन इतना शक्तिहीन नहीं था विद्यार्थियों, जैसा कि वायसराय सोच रहा था या अनुमान लगाया था उसने। समस्त प्रकार के अत्याचारों व दमनकारी नीतियों के पश्चात भी सविनय आंदोलन लंबे समय तक चलता रहा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नेता सरकार की परिवर्तित नीति वे अचानक किए गए आक्रमण से हतप्रभ रह गए। वे सरकार के आक्रमण के लिए तैयार नहीं थे। यहीं 1930 ईस्वी में प्रारंभ किए गए वे 1922 ईस्वी के इस अवज्ञा आंदोलन में भी अंतर था। 1930 ईस्वी में आंदोलन के समय कांग्रेस आक्रामक रूप धारण किए हुए थी, किंतु इस बार सरकार ने आक्रमण किया था और वह भी अचानक। इस बार आ, सरकार द्वारा अत्याचार भी पहले से कहीं अधिक किया गया। प्रदर्शनकारियों पर लाठियों व गोलियों से आक्रमण किया गया। व समस्त बंदियों को यातनाएँ दी गई। लोगों की संपत्तियाँ भी जब्त की गई और विभिन्न तरीकों से आम जनता को आतंकित करने के लिए परेशान किया गया। पट्टाभी सीतारमैया ने इस समय के अत्याचारों के विषय में लिखा है कि 1930 ईस्वी के आंदोलन में पुलिस ने लाठीचार्ज का प्रयोग बहुत बाद में किया था, किंतु 1932 ईस्वी के आंदोलन को दबाने की शुरुआत इसी इसी तरीके से की गई। किंतु सरकार दमन चक्र के पश्चात भी भारतीयों का मनोबल कम नहीं कर सकी और वह आंदोलन लगातार जो है यथावत चलता रहा। इसी दौरान 17 नवंबर 1932 को तृतीय गोलमेज सम्मेलन भी आयोजित हुआ।
और इसी दौरान सांप्रदायिक पंचाट भी आ, हुआ, उसको किया गया, लेकिन आंदोलन जो है अभी भी पूरी तरह समाप्त नहीं हुआ था। और बाद में स्थितियाँ बदली और 1933 ईस्वी में यह आंदोलन चलता रहा, लेकिन अंत में 1934 में सविनय आंदोलन को पूरी तरह जो है वापस ले लिया और आंदोलन का तीसरा चरण जो है जल्द ही समाप्त हो गया और कांग्रेस पर लगे हुए प्रतिबंध भी सभी तरीके से सरकार द्वारा हटा लिए गए, किंतु उसकी सहयोगी संस्थाएँ व संगठन प्रतिबंधित ही रहे। सविनय आंदोलन के समय कम्युनिस्ट दल ने भी मजदूरों, किसानों, नौजवानों तथा अन्य श्रमजीवी वर्गों को संगठित करके आंदोलन किए थे, जो सरकार की चिंता का विषय बनते जा रहे थे। बम्बई की हड़ताल ने कपड़ा मिलों के कार्य को पूरी तरह बंद करने में सफलता प्राप्त की थी। अतः सरकार ने कम्युनिस्ट नेताओं को बंदी बनाने के साथ ही कम्युनिस्ट दल को गैरकानूनी घोषित कर दिया। ये प्रतिबंध 1942 तक लगा रहा। अब मैं आपको बताना चाहूँगी कि सविनय आंदोलन का महत्व क्या है, इसका क्या सिग्निफिकेंस है, हमारे राष्ट्रीय आंदोलन में ये क्या स्थान रखता है। तो यद्यपि उन्नीस सौ, मई 1934 में सविनय आंदोलन वापस असफल ही समाप्त हो गया, किंतु इसके अत्यंत व्यापक और दूरगामी प्रभाव हमें नजर आते हैं। इस आंदोलन में पहली बार बहुत बड़ी संख्या में भारतीयों ने भाग लिया, जिसमें मजदूर व किसानों से लेकर उच्च वर्गीय लोग शामिल थे। इन आंदोलनकारियों की विशेषता यह थी कि सरकार के समस्त अत्याचारों के पश्चात भी उन्होंने अहिंसा को नहीं त्यागा, जिससे भारतीयों की आत्मबल में वृद्धि हुई। इस आंदोलन में करबंदी भी होने के कारण ये किसानों में भी राजनीतिक चेतना एवं अधिकारों की मांग के लिए संघर्ष की, संघर्ष करने की क्षमता का विकास करने में सफल रहा। इस आंदोलन में निर्भयता, स्वावलंबन और बलिदान के गुण उत्पन्न हो गए, जो स्वतंत्रता की नींव है। जनता ने समझ लिया कि युगों से देश के दुखों के निवारण के लिए दूसरों का मुंह ताकना एक भ्रम था। अब अंग्रेजों के वायदों और सद्भावना में विश्वास उनका नहीं रहा। जनता के सारे वर्ग आतुरतापूर्वक स्वतंत्रता चाहते थे। इस आंदोलन ने कांग्रेस की कमजोरियों को भी सामने ला दिया, स्पष्ट कर दिया कि उसमें क्या कमजोरियां हैं। कांग्रेस के पास भविष्य के लिए आर्थिक सामाजिक कार्यक्रम न होने के कारण ये भारतीय जनता में व्याप्त रोष का पूरी तरह उपयोग नहीं कर सकी। कांग्रेस कार्य समिति ने इस कमजोरी को भांप कर अपनी रणनीति में महत्वपूर्ण परिवर्तन किए। रजनी पामदत्त ने तत्कालीन स्थिति व इस आंदोलन के महत्व पर प्रकाश डालते हुए उचित ही लिखा है कि यह एक ऐसा आंदोलन था जिसके लिए जनता से समर्थन, श्रद्धा, भक्ति और त्याग की कोई सीमा नहीं थी। उन दिनों जो कुछ भी हुआ उस पर राष्ट्रीय आंदोलन गर्व कर सकता है। साम्राज्यवादी उन दिनों सोचते थे कि दमन के नए नए तरीके खोज कर वे भारतीयों को कुचल देंगे और स्वतंत्रता के आंदोलन को समूल नष्ट कर देंगे, पर वे अपने उद्देश्यों में सफल नहीं हो सके।
सभी प्रकार के दमन के पश्चात दो वर्ष के अंदर ही राष्ट्रीय आंदोलन पहले से भी अधिक वेग के साथ आगे बढ़ चला। 1930 से 34 ईस्वी का जो संघर्ष है, वह व्यर्थ नहीं गया। उसकी भट्टी में तपकर जनता में एक नए और पहले से अधिक दृढ़ राष्ट्रीय एकता, एक नया आत्मविश्वास, एक नया गौरव और नई दृढ़ता उत्पन्न हुई। ब्रेल्सफोर्ड ने इस आंदोलन के विषय में लिखा है कि भारतीय अपना उद्देश्य निश्चित कर चुके थे, अपने दिलों में स्वतंत्रता प्राप्त कर चुके थे। गांधी ने एक सौम्य तथा निष्क्रिय राष्ट्र को शताब्दियों की निद्रा से जगा दिया था। इस प्रकार विद्यार्थी हम देखते हैं कि सविनय अवज्ञा आंदोलन यद्यपि असफल रहा, लेकिन वे हमारे राजनीतिक आंदोलन में, राष्ट्रीय आंदोलन में, स्वतंत्रता संग्राम में एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है। धन्यवाद।